Hey guys, in this video we will discuss a novel जिसका नाम है लाइट इन अगस्त और ये लिखी है William Faulkner ने, जो कि आपकी एम जी इलेवन में लगी है। आज की वीडियो में हम इसे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम राइटर की बात करेंगे, जैसे कि हम हर वीडियो में करते हैं। तो फॉकनर की बात कर रहे हैं, मतलब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अमेरिकन नॉवल की, क्योंकि जो फॉकनर है वो एक अमेरिकन थे। तो William Faulkner was born in a well known family, और कहाँ पर, जो साउथर्न स्टेट है मिसिसिपी का, वहाँ पर इनकी फैमिली अच्छी थी और ये बहुत फेमस भी हुए थे साउथर्न नॉवलिस्ट के नाम से, जैसे कि साउथ, साउथ के थे और वहीं से नॉवल लिखा करते थे इसलिए। पर आयरन, आयरनी की चीज़ ये है कि जो फॉल्कनर है, William Faulkner है, उन्होंने कभी फॉर्मल एजुकेशन नहीं ली है। उन्होंने कभी भी, मतलब वो ग्रेजुएट नहीं हुए हाई स्कूल में, यहाँ तक कि वो एक बार इंग्लिश कोर्स में फ़ेल भी हो गए थे। पर उसके बाद भी उन्होंने हार्ड वर्क किया, अपनी क्राफ्ट को, राइटिंग क्राफ्ट को उन्होंने पॉलिश किया और उसके बाद उन्हें प्यूलिट्जर प्राइज़ अवार्ड मिला है अपने वर्क के लिए, नोबेल प्राइज़ भी मिला है अपने लिटरेचर के लिए। मतलब कि एजुकेशन फॉर्मल नहीं थी और उसके बाद भी इनके वर्क इतने ज़्यादा फेमस थे कि इन्हें प्राइज़ मिले थे। इनकी एक नॉवल थी, जो फर्स्ट नॉवल थी, उसका नाम था सोल्जर्स पे, जो कि पब्लिश हुई थी 1926 में। उसके बाद इन्होंने एक और फेमस नॉवल लिखी थी जिसका नाम था the sound and the fury, और इनकी एक शॉर्ट स्टोरी हमने पढ़ी भी है the beer, जो कि I think M G six में लगी हुई थी। और आज हम इसको कवर करेंगे लाइट इन अगस्त। तो लाइट इन अगस्त जो है ये बहुत फेमस है क्योंकि ये बहुत सारी ऐसी चीज़ों से डील करती है जो कि नहीं है, जैसे कि ये ह्यूमन रिलेशनशिप से डील करती है, इंटरेक्शन से डील करती है, और जो इसकी बहुत सारी थीम्स है वो आपस में ऐसे इंटरवाइंड है, आपस में मिक्सअप हो रखी है, जैसे कि इशू है रेशियल का या फिर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम का। तो लाइट इन अगस्त जो है ये पब्लिश हुई थी 1932 में, और ये बोला जाता है कि ये William Faulkner की सबसे फाइनेस्ट और सबसे ज़्यादा मोस्ट रीडेबल नॉवल थी। और इसकी मेन थीम है रेसिज्म, मतलब कि ब्लैक और वाइट के बीच में जो रिलेशनशिप दिखाया जाएगा वो। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये नॉवल आपस में बहुत सारी ये स्टोरीज को, बहुत सारी स्टोरीज हैं उनको आपस में मिक्सअप करके चलती है। इस नॉवल में तीन स्टोरी हैं जो साथ-साथ चलेंगी। एक सेंट्रल फिगर है जो मेन स्टोरी है, वो कौन है, वो है जो क्रिसमस। और उसके बाद एक और स्टोरी है, वो पर्सन है, उसका नाम है गेल हाई टावर। और थर्ड स्टोरी है लीना ग्रोव की। और ये तीनों स्टोरी आपस में मिक्सअप हो रखी है। कभी प्रेजेंट की बात होती है, कभी फ्लैशबैक की बात होती है। तो मैंने अलग-अलग कलर्स का यूज़ किया है बैकग्राउंड में, ताकि जो फ्लैशबैक है वो अलग रहेगा और जो प्रेजेंट टाइम है वो अलग रहेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है।
तो सबसे पहले हम इसमें कैरेक्टर की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले कैरेक्टर है लीना ग्रोव। लीना ग्रोव कौन है? ये एक यंग टीनेजर गर्ल है जो कि अभी प्रेग्नेंट हो रखी है। अब ये क्या करती है, ये अल्बामा से जेफरसन आती है। किस लिए? क्योंकि ये प्रेग्नेंट है और ये अपने बेबी के फादर को ढूंढ रही है। और किस, उसका नाम क्या है? उसका नाम है जो ब्राउन। उसका नाम जो ब्राउन है और बाद में वो अपना नाम चेंज कर लेता है, वो हम बाद में देखेंगे। नेक्स्ट कैरेक्टर है जो क्रिसमस। जो क्रिसमस है वो नॉवल का प्रोटोगोनिस्ट है। ये वाइट है या ब्लैक है ये किसी को पता नहीं है, क्योंकि इसकी जो कम्युनिटी है, इसका जो कम्प्लेक्शन है, उसके हिसाब से पता नहीं चल पाता है कि ये ब्लैक कम्युनिटी से बिलोंग करता है या वाइट कम्युनिटी से बिलोंग करता है, और लोग इसे ब्लैक ही समझते हैं। और तीन साल पहले ही जब नॉवल स्टार्ट हुई थी, उसके पहले तीन साल पहले ही जेफरसन में आके रुक जाता है, बस जाता है। और जोहाना नाम की एक लड़की है, उसकी प्रॉपर्टी में एक कैबिन में रहता है और जोहाना के साथ ही इसके फिजिकल रिलेशन भी हैं। थर्ड कैरेक्टर है गेल हाई टावर। गेल हाई टावर कौन है? ये जेफरसन का मिनिस्टर है। अब इसके बाद क्या होता है, क्योंकि जो स्टोरी मैंने स्टार्टिंग में बताई इसमें तीन मेन स्टोरीज हैं, एक जो क्रिसमस की, लीना ग्रोव की और तीसरी है गेल हाई टावर की। तो गेल हाई टावर के बाद क्या होता है कि ये मिनिस्टर है और उसकी जो वाइफ है वो बहुत ज़्यादा, मतलब उसका एक पर्सन के साथ अफेयर है, वो अडल्ट्रेस है, वो फेथफुल नहीं है। तो जिस पर्सन के साथ उसके अफेयर है वो एक बार होटल में उस लड़के के साथ पकड़ी जाती है और जल्दबाजी में वो विंडो से कूद जाती है उस होटल की और उसकी डेथ हो जाती है। अब इतना सारा स्कैंडल हो जाता है तो जो गेल हाई टावर है उसकी जो रेपुटेशन है वो ख़राब हो जाती है और उसे अपने मिनिस्टर की पोस्ट से रिज़ाइन करना पड़ता है। फोर्थ कैरेक्टर है बैरन बंच। ये एक बैचलर है जो कि गेल का फ्रेंड है, जैसे कि गेल हाई टावर जो मिनिस्टर है। तो ये गेल का इकलौता फ्रेंड है और जेफरसन में एक मिल है उसमें काम किया करता है और जेफरसन में ही ये लीना से भी मिलता है, लीना ग्रोव से मिलता है और वहाँ पर उससे उसे प्यार हो जाता है। फिफ्थ कैरेक्टर है ल्यूकस। अब ल्यूकस और जो जो ब्राउन है वो दोनों एक ही है। नॉवल में कहीं ल्यूकस यूज़ हो रखा है, कहीं जो ब्राउन यूज़ हो रखा है। और क्यों यूज़ हो रखा है दो नाम? क्योंकि ये पहले तो जो ब्राउन था, लेकिन जब ये जेफरसन में आके रहने लग जाता है तो वो अपना नाम चेंज कर लेता है। ये एक गैम्बलर है और बूटलेगर है, मतलब विस्की का बिजनेस करता है। ये एक यंग बैचलर है और यही है जिसने लीना ग्रोव को प्रेग्नेंट किया था। ये क्या करता है, जब लीना ग्रोव के साथ अल्बामा में रहा करता था तब उसके साथ उसके रिलेशन थे और जब लीना प्रेग्नेंट हो जाती है तो फिर वो उसे ये बोलकर चला आता है कि वो शहर में कि वो सिटी में अच्छी जॉब ढूंढेगा और उसे वहाँ पर ले आएगा, लेकिन वो वहाँ पर तब से गया नहीं। नेक्स्ट कैरेक्टर है जोहाना बर्डन। जोहाना बर्डन वहाँ की जेफरसन की ही रेजिडेंट है। सिविल वॉर के टाइम पे इसके फादर ने और इसके ब्रदर ने बहुत ज़्यादा मदद करी थी ब्लैक लोगों की उनके राइट्स के लिए, जिसकी वजह से ब्लैक कम्युनिटी या फिर वाइट कम्युनिटी के बीच में जो डिफरेंसेस थे, और वाइट कम्युनिटी ने इनके ब्रदर को, ग्रैंडफादर को मार दिया था।
नेक्स्ट कैरेक्टर है साइमन मैकीचन। साइमन मैकीचन जो क्रिसमस के फॉस्टर फादर हैं, उसके रियल फादर नहीं हैं। उन्होंने जो क्रिसमस को अडॉप्ट किया था। और साइमन मैकीचन थिक है, उनका जो, उनकी जो बॉडी है वो थिक है, उनकी आंखों का जो कलर है वो लाइट है। और ये जो क्रिसमस को बहुत ज़्यादा मारते पीटते हैं। और जब जो क्रिसमस 18 ईयर्स का होता है तो वो साइमन मकीचन को गलती से मार देता है, मतलब उनका मर्डर कर देता है। नेक्स्ट कैरेक्टर है मिसेस मैकीचन। मिसेस मैकीचन कौन है? साइमन मैकीचन की वाइफ है और जो क्रिसमस की फॉस्टर मदर है। ये जो क्रिसमस को पसंद करती हैं, उसे हमेशा बचाती हैं जब भी जो साइमन मैकीचन है उसे मारते हैं, लेकिन जो जो क्रिसमस है वो इनसे हेट करता है। नेक्स्ट कैरेक्टर है मिस्टर हाइंस। मिस्टर हाइंस जो है वो uh, जो क्रिसमस के बायोलॉजिकल ग्रैंडफादर हैं। जो क्रिसमस को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, उसे हेट करते हैं और यहाँ तक कि जब जो क्रिसमस का बर्थ हुआ था वो उसे ऑर्फनेज के बाहर ही छोड़ देते हैं। ये बहुत ज़्यादा वायलेंट है, एंग्री हैं और इसकी वजह से ये कई बार जेल जा चुके हैं। और जब इन्हें पता चलता है कि जो क्रिसमस जोहाना की मर्डर केस में फंसा हुआ है तो ये लोगों को भड़काते हैं, क्राउड को भड़काते हैं कि वो सब मिलकर जो क्रिसमस को मार दें। नेक्स्ट कैरेक्टर है मिसेस हाइंस। मिसेस हाइंस जो है वो जो क्रिसमस की असली ग्रैंड मदर है, मतलब कि मिस्टर हाइंस की वाइफ है। और ये जो क्रिसमस को इन्होंने कभी देखा नहीं है, क्योंकि जब जो क्रिसमस का बर्थ हुआ था तो मिस्टर हाइंस ने अपनी वाइफ को झूठ बोला था कि जो क्रिसमस बर्थ के टाइम पे ही मर गया था। और इसीलिए मिसेस हाइंस लास्ट में जेफरसन आती हैं ताकि वो एक बार या फिर लास्ट टाइम बोले, फर्स्ट और लास्ट टाइम जो क्रिसमस को देख सकें। तो ये थे इसके मेन मेन कैरेक्टर्स। अब हम बात करेंगे इसकी समरी की कि समरी कैसे स्टार्ट होती है। फ्लैशबैक प्रेजेंट दोनों है, तो आप कलर हिसाब से देख लीजिए कि मैं कौन सा कलर प्रेजेंट के लिए यूज़ कर रही हूँ और कौन सा कलर पास्ट के लिए यूज़ कर रही हूँ। तो जो स्टोरी है वो स्टार्ट होती है लीना ग्रोव से। लीना ग्रोव के जो फादर मदर की डेथ है, उसके बाद जो लीना है वो अपने ब्रदर के साथ ही अल्बामा में रहा करती है। अब वहीं पर जो ब्राउन नाम का, या फिर हम बोले ल्यूकस, लेकिन अभी हम जो ब्राउन ही बोलेंगे, तो जो ब्राउन और लीना के बीच में अफेयर हो जाता है और उसके बाद जो लीना ग्रोव है वो प्रेग्नेंट हो जाती है। और जो ग्रोव क्या बोलता है, जो ब्राउन क्या बोलता है, ये बोलता है कि मैं टाउन जाऊंगा, वहाँ पे जॉब सर्च करूंगा, सेटल होऊंगा और उसके बाद मैं आके लीना ग्रोव मतलब कि तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा। लेकिन अब तक उसका कोई अता पता नहीं है और इसीलिए जो लीना ग्रोव है अब वो प्रेग्नेंट है तो फिर वो मिसिसिपी जाती है अपने उस बच्चे के बाप को ढूंढने के लिए। जब वो मिसिसिपी जा रही होती है तब वो सुनती है किसी से कि जो जो ब्राउन है वो जेफरसन में रहता है और उसे ढूंढते ढूंढते लीना ग्रोव अब जेफरसन में आ चुकी है। जिस दिन लीना ग्रोव जेफरसन में पहुंचती है वह उसी दिन वहाँ पर एक प्लांटेशन मिल है, वहाँ पर आग लग जाती है, फायर लग जाती है और उस मिल का ऑनर कौन होता है? जोहाना। जोहाना जो कि एक वाइट लड़की है। अब लीना जो है उसे यहाँ पर पता चलता है कि जो जो क्रिसमस है जोहाना के कैबिन में रहता है। अब इसे ये नहीं पता जो क्रिसमस कौन है, क्योंकि इसके बेबी का बाप जो है, फादर है, वो जो ब्राउन है। तो यहाँ पर इसे पता चलता है कि जो क्रिसमस नाम का कोई आदमी है जो कि जोहाना के कैबिन में ही रहा करता था और जोहाना के साथ उसके सेक्सुअल अफेयर भी हैं और अब वो उसी लड़की के मर्डर केस में फंसा हुआ है। अब जो जो क्रिसमस है, ना तो वो डार्क है, उसका कलर कॉम्प्लेक्शन, ना ही वो वाइट है, तो इसीलिए जो वहाँ के लोग हैं, ब्लैक कम्युनिटी के लोग हैं या फिर वाइट कम्युनिटी के लोग हैं, उन्हें पता नहीं है कि वो कौन है। तो मैक्सिमम लोग उसे ब्लैक कम्युनिटी का ही मान लेते हैं कि वो काला इंसान है, काली कम्युनिटी से बिलोंग करता है। और लोग इसलिए भड़क गए हैं कि एक ब्लैक कम्युनिटी का पर्सन वाइट कम्युनिटी की औरत को, वुमेन को कैसे मार सकता है, मतलब कि जोहाना को कैसे मार सकता है। अब यहाँ से स्टोरी जाएगी फ्लैशबैक में, तो यहाँ पर मैंने कलर को चेंज कर दिया है। अब कहानी गई है फ्लैशबैक में, तो तीन साल पहले की कहानी बताई जाएगी, थ्री इयर्स एगो। जो जेफरसन की प्लानिंग मिल है, वहाँ पर बैरन बंच नाम का एक आदमी है जो काम किया करता था। बैरन बंच नाम से आप देखिए कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। अब जो बैरन बंच है वो वहाँ पर काम किया करता था और ये बाद में हमें पता चलेगा कि एक मेन कैरेक्टर की तरह भी निकल कर आता है जो लीना ग्रोव की हेल्प करता है। तो उस टाइम पे जो क्रिसमस भी जॉब के लिए जेफरसन आया था, तीन साल पहले की बात हो रही है, और जो ब्राउन भी आया था, मतलब कि ल्यूकस जो है वो भी आया था। तो जो ब्राउन और जो क्रिसमस दोनों साथ में काम किया करते थे, दोनों को नौकरी मिल गई थी, वो दोनों एक साथ रहते थे, एक साथ काम करते थे और धीरे धीरे वो एक अच्छे दोस्त बन गए थे। अब जो क्रिसमस एक विक्सी बार चलाया करता था, बूट लेगर का काम करता था, और जो जो ब्राउन है वो भी उसकी मदद कर दिया करता था। यहाँ पर उसने अपना नाम क्या कर रखा है, लूकस कर रखा है। तो फिर दोनों का जो बूट लेगर का जो बिजनेस था वो अच्छा चलने लग गया था, तो इसलिए उन्होंने क्या किया, दोनों ने मिलके जो प्लानिंग मिलती उसमें काम करना छोड़ दिया। वहाँ से काम करना छोड़ दिया और दोनों ही कहाँ रहने लग गए, ओल्ड स्लेव क्वार्टर था वहाँ पे रहने लग गए। और जिसकी जो ऑनर थी वो जोहाना थी। जोहाना कौन है? जोहाना एक वाइट कम्युनिटी से बिलोंग करने वाली लड़की है, जिसके जो ब्रदर हैं और जो ग्रैंडफादर हैं उन्होंने ब्लैक कम्युनिटी के लिए बहुत ज़्यादा काम किया है। और इसीलिए जोहाना की फ्रेंडशिप भी वाइट के साथ साथ ब्लैक के भी बहुत सारे लोगों के साथ उसकी फ्रेंडशिप बहुत अच्छी है। अब जो प्लानिंग मिल है उसमें सिर्फ बायरन बंच काम करता है, क्योंकि इन दोनों ने काम छोड़ दिया है। और अब दोबारा से जो स्टोरी है वो प्रेजेंट में आ जाती है। कहाँ पे हमने छोड़ा था प्रेजेंट में कि जो जोहाना है वो कम यहाँ पे जेफरसन में आती है, उसे पता चलता है कि कोई बंदा है जिसने जो कि जोहाना के मर्डर केस में फंसा है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है और पता चलता है कि जो बायरन बंच है वो अकेला उस प्लानिंग मिल में काम करता है। तो लीना भी उसी प्लानिंग मिल में आती है और वो जो ब्राउन के बारे में यहाँ पर पता करती है, पूछताछ करती है। तो जो बैरन बंच है वो लीना को बताता है, जब बातें उसे करता है थोड़ी देर तो उसे बताता है कि जो ल्यूकस है वो जेफरसन में जो ब्राउन के नाम से रह रहा है। उसने अपना नाम चेंज कर लिया है, उसका नाम ल्यूकस था लेकिन उसने यहाँ पर आकर अपनी आइडेंटिटी बदल ली है, छुपा दी है और खुद के लिए एक नया नाम जो ब्राउन रख लिया है। तो जो बैरन है तो जो बैरन बंच है वो कहीं ना कहीं लीना को पसंद करने लग जाता है और वो सोचता है कि वो लीना की मदद ज़रूर करेगा ल्यूकस को ढूँढने में। अब यहाँ पर नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस होता है जिसकी स्टोरी मतलब कि थर्ड पर्सन की स्टोरी जो इस नॉवल में चलेगी। और ये है गेल हाई टावर गेल हाई टावर कौन है? ये है जेफरसन के एक चर्च में यहाँ पर आए होते हैं जो कि मिनिस्टर हैं जेफरसन के। वो चर्च में आए हैं ताकि यहाँ पे जो लोग रखे गए हैं, सिविल वॉर के जो विक्टिम थे, उन्हें रखा गया था और ये उन्हें खाना खिलाने के लिए आए थे। अब इनके साथ ही इनकी वाइफ भी आती है मतलब कि मिसेस हाई टावर भी आई हुई हैं। मिसेस हाई टावर अनफेथफुल वाइफ है, उनका अफेयर है एक लड़की के साथ और जब वो एक बार होटल में उस लड़की के साथ पकड़ी जाती हैं तो जल्दबाजी में वो विंडो से कूद जाती हैं। और विंडो से कूदने की वजह से उनकी डेथ हो जाती है और फिर बाद में स्कैंडल बहुत ज़्यादा हो जाता है तो गेल हाई टावर को अपनी रेपुटेशन तो उनकी ख़राब हो ही गई है तो उन्हें अपनी मिनिस्टर की पोस्ट से रिज़ाइन करना पड़ता है। अब इसके बाद जो गेल हाई टावर है, वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं क्योंकि उनकी रेपुटेशन पूरी ख़राब हो चुकी है, उनकी जॉब चली गई है। तो उनका सिर्फ़ इकलौता फ्रेंड बचता है और वो होता है बायरन बंच, जो कि उनका इकलौता फ्रेंड है। तो जो बायरन बंच है, वो सब कुछ चीज़ें उन्हें आके बताता है, सारी अपडेट देता है। और अब बायरन बंच उसे ये भी आकर बताता है कि जो लीना है, वो ल्यूकस को ढूंढ रही है और लीना की पूरी स्टोरी से समझाता है। अब यहाँ पर जो नॉवल है, वो फिर से फ्लैशबैक में जाएगी और अब यहाँ पर जो क्रिसमस के बर्थ की कहानी पता चलेगी। तो फ्लैशबैक है तो मैंने कलर फिर से चेंज कर दिया है। तो जो क्रिसमस के बर्थ के टाइम पे क्या होता है कि जब जो क्रिसमस का बर्थ होता है तो उसे ऑर्फनेज के पास छोड़ दिया जाता है हॉस्पिटल में। तो तो उस टाइम पे क्या होता है, जो क्रिसमस है वो हॉस्पिटल में एक डाइटिशियन को डॉक्टर के साथ उसके सेक्सुअल रिलेशन को देख लेता है। अब डाइटिशियन को ये लगता है कि अगर जो क्रिसमस ने बाहर जाकर ये चीज़ें बता दी तो उसकी जॉब चली जाएगी। तो वो जो क्रिसमस को थोड़ा सा डराती है या फिर उसे बोलती है कि वो उसे ब्लैक ऑर्फनेज में डाल देगी, ट्रांसफ़र करवा देगी। अब ब्लैक ऑर्फनेज क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंस रखता है क्योंकि ब्लैक और वाइट के बीच में रिलेशन अच्छे नहीं है। अगर ब्लैक ऑर्फन एज में है मतलब कि वो ब्लैक ही बड़ा होगा, उन्हीं के कम्युनिटी में बड़ा होगा, तो वो कभी भी सेटल नहीं हो पाएगा वाइट के साथ। तो डाइटिशियन क्या है, वो वॉचमैन के साथ मिलकर एक प्लान को बनाते हैं और वो उसके बाद जो क्रिसमस की किडनैपिंग करवा देते हैं, लेकिन कुछ दिनों बाद ही जो जो क्रिसमस है वो वापस आ जाता है। अब जो क्रिसमस वापस आ गया और कुछ ही दिनों बाद मिस्टर और मिसेज मैकीचन आते हैं और वो उसे अडॉप्ट कर लेते हैं, उस बच्चे को जो क्रिसमस को अडॉप्ट कर लेते हैं। लेकिन जो मिस्टर मकीचन है उनका बिहेवियर बहुत ज़्यादा एंग्री वाला है, वो हमेशा गुस्से में रहते हैं। तो वो जो क्रिसमस को हमेशा मारा पीटा करते थे, लेकिन जब जो क्रिसमस अडल्ट हो जाता है, थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, तो वो एक प्रोस्टिट्यूट के साथ घूमने लग जाता है।
और इस प्रोस्टिट्यूट का नाम है बॉबी। बॉबी एक बार डांसर है और वो बार में वेट्रेस का काम भी करती है। तो एक दिन जो मकीचन है वो जो को बॉबी के साथ डांस करते हुए देख लेते हैं, तो उसके बाद वो जो को पीटना शुरू करते हैं या फिर मारने के लिए जाते हैं। और गुस्से में जो क्या करता है, एक चेयर उठाता है और दोबारा से हिट बैक करता है, जिसमें जो मिस्टर मैकीचन है उनकी डेथ हो जाती है। अब उनकी डेथ हो गई है तो बॉबी जो है वो जो को छोड़ देती है क्योंकि उसने एक मर्डर किया है, और जो जो क्रिसमस है वो भी टाउन से भाग जाता है ताकि वो बच जाए। और पंद्रह सालों के बाद यहाँ वहाँ वो भटकने के बाद जेफरसन में आता है, मिल में काम ढूंढता है और थोड़े दिनों बाद ही अपना बूट लेगर का बिजनेस स्टार्ट कर देता है। अब जो जो क्रिसमस है वो जेफरसन में जोहाना की प्रेप की जो प्रॉपर्टी है, जोहाना की प्रॉपर्टी है, उसी में कैबिन में रहा करता है और दोनों धीरे धीरे लवर बन जाते हैं। और जो जोहाना है और जो जो क्रिसमस है, इन दोनों का रिलेशन कैसा है, पैशन भी है और वॉयलेंस भी है। जो जोहाना है वो एक बेबी चाहती है और जो जो क्रिसमस है वो ऐसा उसके प्लान से एग्री। जो क्रिसमस का जो फ्रेंड था जो ब्राउन, वो भी उस कैबिन में यहाँ पे आके रहने लग जाता है। तो अब क्या करता है, जो क्रिसमस बहुत ज़्यादा जोहाना को अवॉइड करने लग जाता है। तो जो जोहाना है वो ये सोचती है कि उन दोनों को सुसाइड कर लेना चाहिए क्योंकि उन दोनों के जो रिलेशन है वो बिल्कुल ख़राब है। तो एक दिन वो पिस्टल लेके आती है उसे मारने के लिए, जो क्रिसमस को मारने के लिए। और जो क्रिसमस अपने आप को बचाता है या फिर डिफेंड कर रहा होता है और वो रेजर से अटैक करता है जोहाना पर, जिसके बाद जोहाना की डेथ हो जाती है। अब जोहाना जो जोहाना की डेथ हो जाती है तो उसका एक नेफ्यू है, तो वो अनाउंस करवाता है कि जो भी जोहाना की मर्डर को पकड़ लेगा, ढूंढ लेगा, तो उसे वन थाउजेंड डॉलर की जो पेमेंट है वो करी जाएगी, उसे एज अ रिवॉर्ड दिया जाएगा। अब ये चीज़ सुनने के बाद जो ल्यूकस था, जो ब्राउन था, क्योंकि उसे पता है कि जो क्रिसमस ने ही मारा है जोहाना को, तो वो जब सुनता है कि एक वन थाउजेंड डॉलर का यहाँ पे प्राइस रखा गया है, तो वो पुलिस के पास जाता है और बता देता है कि जो क्रिसमस ही उस मर्डर का सस्पेक्ट है या फिर उसी ने उसे मारा है। अब उसने ये बता तो दिया, पैसों के लिए उसे फंसा दिया, चीट कर दिया, लेकिन ये उसी के पास सेम कैबिन में रहा करता था, तो ये खुद भी फंस जाता है एज अ मर्डर सस्पेक्ट, तो इसे भी वहाँ से जाने नहीं देते हैं। अब पैसों के लिए क्या हुआ, इतनी बड़ी जो प्राइज़ मनी थी वो घोषित कर दी, उसने अनाउंस कर दी, तो बहुत सारे लोग यहाँ पर जो क्रिसमस को ढूँढने लग गए। अब कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है और प्रेजेंट में क्या है, जो बैरन बंच है वो लीना को लेकर उस कैबिन में जाता है जहाँ पर वो दोनों रहा करते थे, मतलब कि जो क्रिसमस और जो ब्राउन रहा करते थे। तो जो जो क्रिसमस है वो अपने ग्रैंडफादर मिस्टर हाइंस को देखता है रास्ते में ऐसे ही, क्योंकि अभी वो मर्डर सस्पेक्ट है और वो भाग रहा है यहाँ वहाँ। तो जो क्रिसमस अपने ग्रैंडफादर को देखता है वहाँ पर मिस्टर हाइंस को, कि वो लोगों को भड़का रहे हैं, भीड़ भीड़ को भड़का रहे हैं कि जो जो क्रिसमस है वो मर्डर सस्पेक्ट है, उसने मर्डर किया है तो उसे मार देना चाहिए। और वहाँ पर जो मिसेस हाइंस है वो भी आई हुई हैं, क्योंकि वो अपने जो उनका ग्रैंडसन है उसे एक बार या फिर लास्ट बार देखना चाहती हैं।
अब प्रॉब्लम ये है कि जो मिस्टर हाइंस है वो इतने ज़्यादा हेट क्यों करते हैं जो क्रिसमस से, बल्कि वो उनका सगा या फिर उनका रियल ग्रैंडसन है। तो कहानी फिर से थोड़ी सी पास्ट में जाएगी तो मिस्टर और मिसेस हाइंस जो हैं वो दोनों वाइट कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। इसकी जो डॉटर थी मतलब मिस्टर मिसेस हाइंस की जो डॉटर थी जिसका नाम मिली था, वो जो बेटी थी उनकी, वो एक ब्लैक मैक्सिकन लड़के से प्यार करती थी और उसके बाद उसे एक बेबी होता है या फिर वो प्रेग्नेंट हो जाती है। और जब मिस्टर हाइंस को पता चलता है कि वो जो उसका लवर है वो एक ब्लैक कम्युनिटी से बिलोंग करता है तो वो उसे मार देते हैं। और जब जो मिली है वो क्योंकि प्रेग्नेंट थी तो जब वो बेबी को बर्थ दे रही होती है तो मेडिकल ट्रीटमेंट उसे कुछ भी नहीं मिलता है, जिसकी वजह से मिली उसी टाइम पे बर्थ देते टाइम पर उसकी डेथ हो जाती है। तो मिस्टर हाइंस क्या करते हैं, उन्होंने उसके लवर को तो ऑलरेडी मार ही दिया है, वो उसके बेबी जो उसका बच्चा बचा हुआ था उस बेबी को उठाते हैं और ऑर्फनेज के बाहर छोड़ देते हैं, क्योंकि वो हेट करते हैं ब्लैक लोगों से और वो हेट करते हैं इस चीज़ से भी कि जो बेबी है उसका जो बाप था मतलब फादर जो थे, जो कि मिली का बॉयफ्रेंड था या फिर उसका जो हस्बैंड था जो भी था, वो भी ब्लैक कम्युनिटी से बिलोंग करता था। और वो घर पर आकर मिसेस हाइंस को झूठ बोल देते हैं कि जो मिली है उसने एक मरे हुए बच्चे को जन्म दिया है। अब जो स्टोरी है वो फिर से प्रेजेंट में आती है और यहाँ पर जो जो क्रिसमस है उसे पुलिस ने, उसको पुलिस ने पकड़ लिया है। ल्यूकस मतलब कि जो ब्राउन, वो भी पुलिस की कस्टडी में है क्योंकि वो मर्डर सस्पेक्ट था। तो जो बायरन है उसे पता चलता है कि जो जो क्रिसमस है और जो ब्राउन है दोनों ही पुलिस की कस्टडी में है, तो वो लीना को लेकर पुलिस कस्टडी में उसे मिलाने के लिए लेके जाता है। लेकिन तब तक जो ब्राउन पुलिस की कस्टडी से वहाँ से भाग जाता है और जो क्रिसमस सोचता है कि वो भी भाग सकता है, वो भी ट्राई करता है, लेकिन उसे पकड़ लेते हैं और मार देते हैं। अब कुछ दिन ऐसे ही बीतते हैं, उसके बाद जो लीना ग्रोव है वो एक बेबी को जन्म देती है और वो उस बेबी के साथ बैरन बंच के साथ फिर से निकल जाती है जो ब्राउन को ढूँढने के लिए, और यहाँ पर जो नॉवल है वो ख़त्म हो जाती है।